नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज हम फिर से आपके साथ जुड़े हैं शत्रुओं से मुक्ति पाने का एक ताकतवर प्रचंड प्रयोग लेकर। प्रचंड इसलिए क्योंकि शत्रु को तबाह भी कर सकता है, बर्बाद भी कर सकता है ये प्रयोग। और कम से कम इतना तो ज़रूर होगा कि शत्रु कम से कम आपसे शत्रुता भूल जाएंगे, यानी आपके लिए उनके मन में जो निगेटिविटी है, खराब विचार है, गलत सोचता है, गलत करने का प्रयास करता है, वो समाप्त हो जाएगा। बहुत सिंपल प्रयोग है और करेंगे भी आप अपने घर में ही बैठकर करना है, कोई दिक्कत नहीं है। बस इस प्रयोग को जब भी करें, जैसा कि हमेशा हम कहते हैं, टोटका करते समय टोक टाक नहीं लगना चाहिए, एकांत में बैठकर कीजिए ताकि किसी भी तरह का इसमें विघ्न बाधा ना हो। और इस प्रयोग को करने में मुश्किल से दस मिनट का समय लगेगा, पाँच मिनट का भी लग सकता है। तो इस प्रयोग को आप शांत तरीके से करें। आपको चाहिए हो क्या-क्या चीज़ इस प्रयोग को करने के लिए। सबसे पहले तो आपका कौन शत्रु है उसका नाम मन में रखना है। दूसरा, आपको चाहिए होगा लहसुन की कली तीन की संख्या में, एक सुई। आपके पास सुई अगर मान लेते हैं नहीं है घर में तो कोई बात नहीं, एक कील भी आप ले सकते हैं सुई की जगह, कील। इसके अलावे कटोरी में नमक। कटोरी कौन सा होगा? आजकल पत्ता दोना का कटोरी मार्केट में मिलता है, एक वो दोना कटोरी वो ले लीजिए, थोड़ा सा उसमें एक चम्मच नमक ले लीजिए, ठीक है। अब आपको ये प्रयोग किस दिन करना है? देखिए, मंगलवार शनिवार के दिन, दोनों में से किसी भी एक दिन आप ये प्रयोग कर सकते हैं, किसी भी मंगलवार या किसी भी शनिवार के दिन। कैसे करेंगे? सबसे पहले तो आप एक काम करें, आप अपने घर में कहीं भी, आप ये प्रयोग छत पर, बालकनी में, अपने रूम में भी कर सकते हैं। आपका फेस दक्षिण दिशा की तरफ होगा, याद रखिए आपका फेस दक्षिण दिशा की तरफ होगा। आप बैठ जाइए। अब अपने दुश्मन का सात बार नाम लीजिए, ये सफ़ेद कागज़ अपने सामने रख लीजिएगा और इसके ऊपर ही आप तमाम चीज़ों को रखिए। दुश्मन का सात बार नाम आपको लेना है। आप चाहें तो इस कागज़ पर भी दुश्मन का सात बार नाम लिख सकते हैं काला मार्कर से। इसके बाद आपको लेना है तीन लहसुन की कली, याद रखिए तीन लहसुन की कली लेना है और एक मंत्र बोलना है। जब ये कली आप अपने हाथ में लेंगे, आप एक हाथ में कील या फिर सुई रखिएगा और इक्कीस बार एक मंत्र है इसको बोलना है। तो हाथ में जो लहसुन की कली लेंगे, तीन लेना है, एक लहसुन की कली पर आपको शत्रु का नाम लिख लेना है और मंत्र सामने देखिए, इस मंत्र को बोलना है इक्कीस बार या मरगत सम, ठीक है।
और वो मंत्र है।
अब सुई या फिर आ, कील या पिन, जो भी आपके पास है, पिन चूंकि छोटा होता है, आप कील ले लें या सुई ले लें। अब सुई को तीनों लहसुन में चुभो दें मंत्र बोलते हुए या मरगत सम।
ये मंत्र बोलते हुए 21 बार में ही टोटल चीज़ हो जाना है। 21 बार मंत्र बोलते बोलते आपको नाम भी लिखना है शत्रु का और चुभोना भी है सुई। तो सुई जो चुभोएंगे, जिस लहसुन में शत्रु का नाम है उसको बीच में रखिएगा और बाकी दोनों लहसुन आगे पीछे। इसके बाद आप एक कटोरी में जो नमक आपने लिया हुआ है, कटोरी का नमक को रखिए वहीं पर, सब कुछ इकट्ठा पहले से कर लीजिएगा। अब इसमें आपने जो कील चुभाया हुआ लहसुन है, इस लहसुन की कटोरी में रख दें। थोड़ा सा अंदर की ओर दबा दीजिए ताकि लहसुन भी इसके, लहसुन के ऊपर थोड़ा नमक आ जाए। और इस कटोरी में जो आपने नमक और लहसुन वगैरह लिया है, लेकर किसी भी कांटेदार पौधे के पास चले जाइए। याद रखिए, मंगलवार या शनिवार के दिन प्रयोग करना है। आपके घर के आसपास कहीं रोड साइड झाड़ जंगल में होता है बहुत सारे कांटेदार पौधे, वहाँ पर चले जाइए और इस कटोरी को वहाँ पर रख दीजिए पेड़ के नीचे। पीछे मुड़कर मत देखिएगा और मन ही मन प्रार्थना कीजिए कि मेरा जो शत्रु वो शांत हो जाए, हमको परेशान नहीं करे। और फिर पीछे मुड़कर बिना देखे आप घर चले आइए। यानी ये प्रयोग करने के बाद आपको वहाँ पर कांटेदार पौधे के पास ये कटोरी रख देना है और बिना पीछे मुड़े घर आ जाना है। पीछे घूमकर मत देखिएगा आपने कहाँ रखा, क्या किया, नहीं किया। एक बार जो करना है फिनिश वो कर लीजिए और घर चले आइए। आप देखिएगा 24 से 48 घंटे के अंदर आपको खुद महसूस होगा कि शत्रु शांत हो गया, आपको परेशान कम कर रहा है, नहीं के बराबर कर रहा है। परेशानी जैसे वो छूमंतर कल की बातें थी। तो ये प्रयोग आप कर सकते हैं, आप महिला हैं, पुरुष हैं, कोई भी कर सकते हैं, पर बेवजह किसी को तंग करने के इरादे से मत कीजिएगा। जो चीज़ जायज़ है उतना ही कीजिएगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।